हेलो दोस्तो मिंश्चियस दुनिया में आपका फिर से स्वागत है, तो दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं स्विजिलेंड की स्विजिलेंड दुनिया के खुपसूरत देशों में से एक है जो अपनी प्राकर्तिक सुन्दर्ता से पर्रेटोकों को अपनी और आकरसित करता है आल्पस पहाडियों से घिराया देश यूरोप की घुमने वाली जगों में शामिल है स्विजिलेंड के पर्रेटन इस्तोलों का ब्रहमार करने के लिए लोग दुनिया वर से आते हैं यदि आप दर्ती पर स्वर्ग जैसा अनुबब करना चाते हो तो एक बार स्विजिलेंड की आत्रत जरूर करें क्योंकि सुजिलेंड को दर्ती का स्वर्ग भी कहा जाता है सुजिलेंड की प्राकृतिक सुन्दर्ता को कई फिल्मों में फिल्म आया गया है और पहाड़ी दुनिया में बसाई है आकर्सित देश फिल्मी दुनिया में अत्यदिक लोग प्रिरे रहा है सुजिलेंड परेटन इस्तल अपने मेहवान नवाजी के लिए भी जानायाता है प्रकृति प्रेमीर ट्रेकिंग के शोकिन व्यक्ति तदा केमपिंग जैसी गतिवीदियों मेरिची रखने वालों के लिए सुजिलेंड एक शांदार स्थान है यदि आप भी प्रकृति की सुंदर्ता के धनी देश सुजिलेंड के बारे में अधिक जानना चाते हैं या एक वीडियो के जरी सुजिलेंड की सुंदर्ता को महसूस करना चाते हैं तो हमारे साथ बने रहिए तो चलिए सुजिलेंड की यात्रा को शुरू करते हैं सुजिलेंड का इत्यास 34 अतापदी का माना जाता है जब रोमन सामराज्य का अंद हुआ तब सुजिलेंड कई हिसों में बढ़ गया सन 1768 में सुजिलेंड फ्रांस के अधिन आ गया था और फ्रांस ने सुजिलेंड में अपना सम्मिदान बना लिया परन्तु यह सम्मिदान भी जादा समय तक नहीं चला आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दो बार विश्वियों दोने के बाद भी सुजिलेंड पर जादा कत्रन नहीं आया और यह खुदी एक अलग देश के रूप में आ गया सुजिलेंड अवकास दिवस अगस्त को बनाया जाता है इसी दिन सुजिलेंड पूरी तरह से आजाद हुआ था सुजिलेंड की राजधानी बर्न है जो की सन 1848 में फेडरल सिटी की मानता से प्राप्त शहर है इंटरनेशनल सी एचेफ के रूप में सुजिलेंड की मुद्रा स्विस फ्रेंक है सुजिलेंड की प्रमुक बासाओं में जर्मनी, फ्रेंच और इटालियन बासा सामिल है इसके साथ ही सुजिलेंड में अंग्रीजी बोलनी वालों की संग्या बहुत अधिक है सुजिलेंड में दुनिया की सबसे अधिक चोकलेट होती है सुजिलेंड की स्विस पैंकों में बहुत जाद मात्रा में काला धन जमा है सुजिलेंड में सॉफ्ट रिंग दुनिया के अन्य देशों की तुलना में अधिक पिया जाता है स्विजिलेंड में सबसे अधिक सेलरी एक अध्यापक की होती है स्विजिलेंड में कई खुपसूरत पर्रेटेनिस्थल हैं जो इस प्रकार है नमर एक जूरिक स्विजिलेंड के प्रमुक पर्रेटेनिस्थानों में शामिल जूरिक बहुत याकर सकत सहर है जो कि इंटरनेशनल बैंकिंग और वित्य विवा के लिए जाना याता है जूरिक स्विजिलेंड का सबसे बड़ा शहर है पर्रेटकों के लिए इस खुबसूरत सहर में बहुत सारे चर्च, म्यूजियम, थेटर, पार्क और जीले देखने के लिए मिल जाएंगी इसके साथ ही सूजिलेंड के जूरिक में कई नाइट कलब भी हैं जो पर्रेटकों को अन्य कहीं देखने को नहीं मिलेंगे नमबर दो जिनेवा सूजिलेंड पर्रेटन में देखने वाली खुबसूरत जगों में शामिल जिनेवा भी है जिसे सुजिलेंड का सबसे शांत सहर भी माना जाता है सुजिलेंड चोकलेट्स और गड़ियों के लिए बहुत फेमस देश है और जिनेवा इन वियफसाओं का केंदर है जिनेवा सुजिलेंड का दूसरा सबसे बड़ा शहर है जो कि संयुक्त राष्ट संगटन का मुख्यायले भी है जिनेवा में बहुत ही फेमस मोटर शो होता है जो दुनिया बर के लोगों को अपनी तरफ आकरसित करता है जिनेवा में कई दाशने जगे हैं जहां घूमकर आपको बड़ा आनंद मिलेगा इन मैंसे मुख्य रूप से जिनेवा की लेवो ट्रिकला एक प्रसिद संगरायल है जहां जिनेवा लेग और थेरा हाउस और आरकेस्ट्रा बकाई काविल अतारीफ है नमब तीन लूजर्ण सुज़िलेंड टूरिजमें गुमने वाली जगों में शामिल लूजर्ण शहर खुबसूरत पर्यटन इस्तर है जो कि नीलम जील के उत्री छोर पर इस्तित है नीलम जील सुज़िलेंड की चोटी सबसे बड़ी जील है लूजन स्विजिलेंड का एक छोटा सा शहर है परंदू यह बहुती आकर्सक है इस सहर में बहुती पुराने ब्रिज है जो की पर्रेटकों के आकर्सक का केंद बने हुए है इसके अलावा लूजन में बहुत सारी ऐसी जगें हैं जहां गूमकर आप आनंद की अनिवूती कर सकते हैं लूजन संगी तता साहित्य में रुची रखने वालों के लिए बहुती सांकृतिक स्थान है नमबर चार बेसल सुजिलेंड के प्रमुक दाशने स्थानों में बेसल बहुती आकर्सक्त सहर है जो कि रायन नदी की तटपक बसा हुआ है प्रकृति से प्रेम करने वाले पर्रेटकों के लिए बेसल बहुती खुशूरत जगे है जहां दूर दूर तक प्रकृति का नजारत देखने को मिलता है बेसल में सबसे अधिक म्यूजियम है और इसके साथ ही कई बुटिक और प्राचिन दुकाने है बेसल सहर में चेरे के पेट बहुती आकर्सक लगते है नमबर पांच जर्मेट अगर आप सुजिलेंड के प्राकृतिक सौंदर को देखना चाहते है तो जर्मेट शहर जो कि मेटर होन के तट परिस्तित है को देखने जरूर जाए मेटर होन आल्प्स की सबसे मुझे जोटियों में से एक है जर्मेट शहर की सबसे आशर जनक बात यह है कि जर्मेट में ना तो कोई कार चलती है और ना ही ट्रेंडर चलती है यह शांति पूर्णी जगए हर किसी को अपनी और आकर्सित करती है शौपिंग के लिए भी जर्मेड में बहुत कुछ है आप यहां शौपिंग के साथ स्वादिष्ट भोजन का लुफ्ट भी उठा सकते हैं इसके अलावा सुजिलेंड में घूमने के लिए मनमोहक जगए ल सुजिलेंड के फेमस फूर्ट का स्वाद चक्रने का भी आनद प्राप्त कर सकते हैं जो कि बहुत ही लजीज होता है सुजिलेंड के लोग इटालियन घाना बहुत पसंद करते हैं जिन में मुख्य रूप से पास्ता और पीज्जा बहुत ही फेमस हैं सुजिलेंड में चॉकलेट से भी बहुत फेमस हैं इसके साथी चीज वैशेरीं जैसे खाक पदार्थ भी बहुत ज़्यादा खाया जाते हैं अगर आपने सुजिलेंड घुमने का मन बनाया है तो हम आपको बता दें कि सुजिलेंड जाने के लिए आप साल के किसी भी मैने का चुनाप कर सक आते हैं क्योंकि यहां का मौसम बहुत ही ठंडा होता है सुजिलेंड घुमने के लिए हर मौसम में अपनी अलग खासियत होती है आप अलग-अलग मौसम में अलग-अलग गती वीदियों में भाग ले सकते हैं सुजिलेंड में गर्मियों के दिनों में भी तापमान कम ही र लब्द हैं और इन होटलों में टूरिस्टों के ठेनने की शांदार व्यवस्ता रहती है आप भी सुजिलेंड के प्रमुक पर लेटन इस्तलों में यात्र करने के बाद यहां रुख सकते हैं सुजिलेंड में आपको लो बजट से लेकर हाई बजट के कई होटल मिल जाएंगे जिनका चुनाब आप अपनी जरूरत और बजट के उसर्फ कर सकते हैं सुजिलेंड बहुती खुबसूरत देश है और हर कोई शांदार देश की यात्र करना जाता है यदि आपने भी सुजिलेंड जाने का प्लेंड बनाया है तो हम आपको बता दें कि सुजिलेंड जाने के लिए सबसे अच्छा सादन हवाई मार्ग है क्योंकि सुजिलेंड हवाई मार्ग के माध्यम से सभी देशों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है भारत में नियमित रूफ से सुजिलेंड के लिए फ्लैट्स आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी भारत के विविन शहर जैसे दिल्ली, मुंबई, बैंगलूरू, कोलकता और कोच्छी सभी सहरों से सुजिलेंड जाने के लिए आपको फ्लैट्स उपलब्ध हो जाएंगी जहां से आप आसानी से डारेक्ट, जूरिक, जिनेवा और बेसल पहुंच सकते हैं तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपने अभी तख हमारी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो फटावर चैनल को सस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दवा दें ताकि हमारी ये टेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके धन्यवाद